एलो फ्रेंड्स वेलकम बेक्टू निदीज किचन आप सबको परफेक्ट खाला सिखाना मेरा मिशा ने मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब किजिए साथ ही पर आइकन को प्रेस किजिए कि मेरी आने वाली नई वीडियो नोटिफिकेश आपको मिल सके तो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले टमाटर का पाउडर टमाटर का पाउडर के से बनाते घर पर वो आज मैं आपको बताऊंगे तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको यह से ग्रीन वाले टमाटर ने लेने आपको यह से रेट कलर वाले टमाटर ही आपको यूज में लेने है तो यह इस तरीके से जो green टमाटर है येलो है उन सब को हम side में रख देंगे वो टमाटर हम यूज में लेंगे तो हमारे टमाटर का पावडर बिल्कुल red नहीं बनेगा अब हम इसके उपर के से ये ग्रीन पाड्स इसका डंखल हम इसका हटा देंगे सबी टमाटर को मैंने अच्छे से बोश कर लिया है और इन्हें मैंने अब कट कर लूँगी तो friends देखिए आप सोचते होंगे मार्केट से टमाटर का पावडर लाते हैं तो कि इसे कैसे बनाते ह है नहीं friends बूर्ट डिफिकल्ट नहीं है बिल्कुश सिंपल रसीपी है आप इसे फटा फटा पुटती काट लिजिए इस तरीके से जिस तरीके से आपको काटना है छोट-छोटे पेस में गोल शेप में शेप में जिस शेप में आप काटनाचाते बैसे आप इसकी कुटिं ताकि इसको सुखने में दाय टायम नहीं लगे अब यह देखी मैंने कट करने के बाद इसको मेरे धूप में सुखा दिया है धूप में मैं इससे सुखा दूँगी तीन से चार दिन तो आपको इससे सुखाने में लगेंगे फ्रेंड्स अब यह देखे चार दिन बाद मैं आ कर लेंगे ये देखी से मिक्सर जार में तो आप इसे चांद सकते हैं एक बार बिसे चांद कर यूज ले सकते हैं अगर आप इसे 6 महिने के लिए इन चाहते हैं जाद़ लंबे समय के लिए तो आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल कर आप इसे स्टोर कर सकते हैं तो यह बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक चलेगा तो फ्रेंट्स टामाटर का पावडर अगर हम आलू के चिप्स बगेरा बना रहे हैं या फिर आपके पास टामाटर नहीं है घर मे तो आप उस टाम पे इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे यूज ले सकते हैं तो फ्रेंट्स आपको मेरे रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके जुरू बताएं